नमस्कार दोस्तों, स्वागर करता हूँ आप सभी का एक बार फ्री से Structures of the World चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे दोस्तों, भारत के मुंबई शहर में मरीन ड्राइफ के पास सर्फ 700 मीटर की दूरी पर ही दो इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम मौझूद है एक है वांखेरे स्टेडियम और दूसरा है ब्रेबोर्न स्टेडियम तो आज के वीडियो में आईया जानते है कि ब्रेबोर्न स्टेडियम को बनाने के बाद वांखेरे स्टेडियम की जरूरत क्यूं पड़ी और आज के समय में वांखेरे स्टेडियम ज्यादा पॉपुलर क्यूं है दोस्तों इन दोनों में से ज्यादा पुराना है ब्रेबॉर्ण स्टेडियूम जिसे मुंबल के चर्च गेट में सन 1937 में ही खोला गया था इस स्टेडियूम के मालिक है क्रिकेट क्लब ओफ इंडिया और इसकी सीट केपासिटी है बीस हजार और इसे उस वक्त के बॉम्बे के गवर्णर लॉर्ड ब्रेबॉर्ण के नाम पे ही रख दिया गया था ब्रबॉर्ण स्टेडियूम को सन 1948 से 1972 के बीच इंटरनेशनल टेस्ट मैचेस खेलने के लिए यूज किया जाता था और इंडिया की जमीन पर सबसे पहला T20 इंटरनेशनल मैच्स भी ब्रबॉर्ण स्टेडियूम में ही खेला गया था सन 2007 में दोस्तो पहले BCCI का हेड़कॉर्टर भी इसी स्टेडियूम में था और सन 2006 तक 1983 क्रिकेट रॉलकप का ट्रॉफी भी ब्रबॉर्ण स्टेडियूम में ही रखा गया था उसके बाद इस ट्रॉफी को वांखेरे स्टेडियूम ले जाया गया दोस्तो ब्रबॉर्ण स्टेडियूम के बनने के बाद से ही इसके मालिक Cricket Club of India और Bombay Cricket Association के बीच हमेशा से ही seat allotment को लेकर छोटे-मोटे controversies होते रहते थे और सन 1971 के बाद ये controversy और गंभीर बनता गया जिसके वज़े से उस फक्त के Bombay Cricket Association के President Mr. S.K. वांखेरे ने खुद से एक नया स्टेडियूम बनाने का फैसला किया और ब्रबॉर्ण स्टेडियूम से सिर्फ 700 मीटर दूर ही इस स्टेडियूम को बनाये गया और इसी का नाम रखा गया वांखेरे स्टेडियूम सन 1974 में इसको एस्टाब्लिश किया गया और सिर्फ 13 महीनों में ही वांखेरे स्टेडियूम की कंस्ट्रक्शिन कम्प्लीट की गई Modern facilities से भड़े होने की वज़े से वांखेरे स्टेडियूम को ही मुंबई की Main Cricketing Venue के रूप में यूस किया जाने लगा और तभी से ब्रेबॉर्ण स्टेडियूम की पॉपुलरिटी धीरे धीरे कम होती गई और फाइनली सन 2009 में 36 सालों के बाद ब्रेबॉर्ण स्टेडियूम में एक टेस मैच खेला गया हाला कि ब्रेबॉर्ण स्टेडियूम को क्रिकेट के साथ साथ टैनिस और फुटबॉल मैचेस के लिए भी यूस किया जाता था दोस्तों वांखेरे स्टेडियूम की अभी की सीट केपासिटी है 33,000 लेकिन पहले इसकी सीट केपासिटी थी लगभग 45,000 दरसल 2011 क्रिकेट वर्ड कफ फाइनल के लिए वांखेरे स्टेडियूम का नाम सिलेक्ट किया गया था जिसके वज़े से लोगों के कमफर्ट के लिए यहां एक रिनोवेशन का काम शुरू किया गया था और उसी के चलते इसकी सीट केपासिटी को थोड़ा कम कर दिया गया था दोस्तो भले ही इन दोनों स्टेडियूम की बनने की पीछे की कहानी जो भी हो लेकिन एक दूस्ते के आसपास मौजूद यह दोनों स्टेडियूम मुंबई के स्काइलाइन की खुबसूर्टी को जरूर बढ़ाते हैं तो दोस्तो अगर आपको यह वीडियो जाड़ा सफी इंफरमेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर करना और आपको वीडियो कैसे लगी कोमेट में जरूर बताना तो मिलेंगे दोस्तो एक और नए एपिसोद के साथ तब तक के लिए मेरी तरब से बबबाई एंड थैंक्स फॉर वाचिंग